आज के इस वीडियो में मैं आपको Bajaj Finserv एप्लीकेशन में रजिस्टर करना बताने वाला हूँ। तो आज का ये वीडियो शुरू से अंत तक बिल्कुल ध्यान से देखिएगा ताकि पूरे स्टेप्स आप ध्यान से समझ पाएँ। तो Bajaj Finserv एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से दिखती है। आप चाहे तो इसे स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, सिर्फ आपको Bajaj Finserv सर्च करना होगा। जब आप इसे डाउनलोड कर लेते हैं तो सबसे पहली चीज़ देखिए, डाउनलोड करने के बाद ये आपके सामने आती है। मैं आपको एक बार स्टोर पर भी दिखा देता हूँ कैसा दिखाई देता है एप्लीकेशन। तो ये गूगल प्ले स्टोर हो गया। यहाँ पर आपको सिंपली Bajaj Finserv लिखना है और सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे ये आपके सामने एप्लीकेशन आ जाएगी। बी लिखा हुआ है बीच में, आप देख सकते हो। आपको यहाँ पर टैप करना है, अंदर इंस्टॉल का बटन मिल जाएगा, इंस्टॉल कर लेंगे और ओपन करेंगे। तो ओपन करते ही आपसे पूछा जाता है आपका मोबाइल नंबर। दो नंबर है तो ऑब्वियसली आपके सामने दोनों नंबर निकाल कर रख देगा। तो आप चूज़ कर लीजिए किस मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर करना चाहते हैं। बैंक वाला नंबर देना ज़्यादा अच्छा हो जाता है, तो मैं बैंक वाला नंबर यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। ऊपर क्या लिखा हुआ है, get money, spend money and do much more all in one app, millions of products on E M Is और all relationship service request, service queries और वगैरह वगैरह। हमें क्या करना है, लॉगिन करने के लिए OTP जनरेट करनी है, तो हम जनरेट OTP पर टैप करेंगे। टैप करते ही एंटर वन टाइम पासवर्ड आता है और ये फटाक से इन्होंने मैसेज भेज दिया हमें। ठीक है भाई, अच्छी किया। अभी मैसेज भेज दिया। आपको करना है enable biometric screen lock setting for a seamless login. अगर आप ये करते हैं तो आपके फ़ोन का जो स्क्रीन लॉक आपने Biometric यानी उंगली का जो लगा रखा है, अगर आप ये इनेबल करके रखते हैं तो क्या होगा कि उंगली से आपका ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। मतलब ये जो हमारा स्क्रीन का रहता है ना, स्क्रीन लॉक होता है ना फिंगरप्रिंट से, वो अगर आप इसे बंद करते थे, जैसे मैंने बंद किया, तो फिर ये उंगली से खुलेगा नहीं, आपको पर्टिकुलर जो है पासवर्ड डालना होगा। तो मैंने इसको एनेबल कर दिया। अब मैं करता हूँ सबमिट। सबमिट करेंगे तो देखिए कुछ पूछता है भाई, allow Bajaj Finserv to access this device location. ठीक है, लोकेशन एक्सेस दे दीजिए। मैं दूंगा सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन यूज़ करते समय, आप चाहें तो ओनली दिस टाइम भी दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। Bajaj Finserv to access your contact, ठीक है, कॉन्टैक्ट भी कर लो। Allow Bajaj Finserv to make and manage calls, तो कॉल्स का भी एक्सेस दे दिया हमने। ओके, ये एक्सेप्ट कर दीजिए बोलते हैं सेटिंग्स। वो मेरे हाथ से गलत जगह टैप हो गया तो मैं वो परमिशन दे देता हूँ एक बार फटाक से। और एसएमएस की भी परमिशन आपको देनी होगी तो वो भी मैं यहाँ पर दे देता हूँ। ठीक है, ये मैंने परमिशन यहाँ पर दे दी, आपके सामने ही आ जाएगा। ये थोड़ा सा इशू कभी आपके साथ हो सकता है, कोई बात नहीं। आप देखिए एप्लीकेशन खुलने के बाद कुछ इस तरीके की दिखती है। पहले सिखाया जा रहा है कि मेन्यू का जो बटन है वो इस तरफ पर है, Prepay और withdraw from your loan account as much more. नीचे है नेक्स्ट और स्किप का बटन, नीचे है my account, view all your relations, facts and much more. ठीक है, हमें क्या करना है, नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट में बोलता है scan, tap for easy and quick payments. आप इस एप्लीकेशन से दोस्तों क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट यानी UPI पेमेंट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने कर दिया गॉट इट। गॉट इट करने के बाद सावधान रहें, सतर्क रहें, सेफ रहें, जो भी है इनका बताने का तरीका गॉट इट। अभी आप देख रहे हैं एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो गई है। सबसे ऊपर दिखाई देता है Bajaj Finserv का UPI, फिर है पे वॉलेट। वॉलेट भी यहाँ पर है, उसमें कैसे पैसे ऐड करने हैं, कैसे निकालने हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर आप कर सकते हैं ऐड, और नीचे इसके अंदर है आपके सामने पासबुक। अब यहाँ से आप जो है अपना लोन अकाउंट भी चालू कर सकते हैं, वो आपको पता ही है बजाज के बारे में। और यहाँ पर जो है मेन्यू है, तो मेन्यू हम खोलते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे option, loan payment, documentation, request for loan, my orders, try और calculators, help support, rate and share और सेटिंग्स मिल जाता है। इसके बाहर आते हैं, यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल दिख जाती है। प्रोफाइल में अभी गेस्ट प्रोफाइल बनी है, तो आप यहाँ पर इसे एडिट कर सकते हैं। एडिट प्रोफाइल का बटन दबाइए सिंपल। तो इन्होंने डाउनलोड कर ली, पता नहीं कहाँ से। ओके, प्राइमरी मोबाइल नंबर इन्होंने ले लिया, गो टू होम। तो रजिस्टर करने के लिए कुछ भी नहीं लगता, बस आप लॉगिन, बस आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे और अपने मोबाइल नंबर के साथ इसमें सिंपल लॉगिन कर देना है। अभी हम जाते हैं माय अकाउंट्स पर, जो कि यहाँ पर ऑप्शन है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि my relation, there are there is no active और क्लोज्ड रिलेशनशिप विद अस, और एडिट प्रोफाइल में जाएंगे तो वापस वही चीज़ होने वाली है, हमको पता ही है। चलिए यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो आएगा आपके लिए कि यहाँ पर बैंक अकाउंट कैसे आप ऐड कर सकते हैं, UPI पेमेंट वगैरह करना है तो बैंक अकाउंट तो ऐड करना पड़ेगा ना यार, तो वो मैं जल्दी बनाता हूँ। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।